स्वागत है YouTube channel 4G school में। हम आज पढ़ने वाले हैं इयत्ता आठवीं का हिंदी सब्जेक्ट। इसमें हम पढ़ेंगे पाठ क्रमांक सात। इसके क्वेश्चन आंसर हम आज पढ़ने वाले हैं। अगर आपने इस पाठ को नहीं पढ़ा होगा तो हमारे YouTube channel 4G school के एट क्लास के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको इस पाठ नज़र आएगा। इस पाठ को पढ़िए, इसके बाद आके क्वेश्चन आंसर छुड़ाने की कोशिश कीजिए ताकि आपको क्वेश्चन आंसर समझने में और हल करने में आसानी जाए। तो बने रहिए इस वीडियो में आखिरी तक ताकि आपको पूरे क्वेश्चन आंसर हींगवाला के समझ में आए। चलते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। आप देख सकते हैं क्वेश्चन आपको नज़र आ रहे होंगे, इस तरह से क्वेश्चन आपको दिए गए हैं। इसे सारे क्वेश्चन हमने आपको हल करके बताने की कोशिश की है। इसमें हमने आपको भाषा बिंदु जो व्याकरण का पार्ट है वो भी हल करके देने की कोशिश की है। तो बनी रहिए आखिरी तक इस वीडियो में ताकि आपको पूरे क्वेश्चन आंसर समझ में आए। अगर आपने हमारे YouTube channel 4G school को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को और शेयर करना ना भूलें ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्तों की भी पढ़ाई पूरी मुकम्मल हो। क्वेश्चन नंबर एक, सूचना के अनुसार कृतियाँ करो, संजाल पूरा करो। आपको एक चार्ट दिया गया है, उसको आपको पूरा करना है। क्वेश्चन क्या था आपका? सावित्री के परिवार के सदस्य, उसका आंसर आएगा पति, बड़ा लड़का, छोटा लड़का, आठ साल की लड़की। ये चारों सदस्य सावित्री बाई के परिवार में थे। तीन बच्चे और उनका एक जो पति थे वो मिला के चार सदस्य उसके परिवार में थे। क्वेश्चन नंबर दो, जानकारी लिखो। एक हींगवाला और दो सावित्री बाई के बच्चे। आइए पहले का देखेंगे हम। हींगवाला, उसका उत्तर हींगवाला खान पैंतीस साल का एक व्यक्ति है, वह हींग बेचने का व्यवसाय करता है। वह हींग अपनी पीठ पर एक बंधे हुए पीपे में रखता है। वह अपने देश जाने वाला है। ये हींगवाला जो बेचता है खान, उसके बारे में मालूमात आपको पूछी गई थी, उसके बारे में हमने आपको शॉर्ट में मालूमात बताने की कोशिश की है। इसीलिए सावित्री से हींग लेने का आग्रह करता है और सात तोले हींग उसे तोलकर दे दे देता है। वो सावित्री से माँ का रिश्ता रखता है। उसका विश्वास है कि सावित्री के साथ की बोनी वो उसे लगती है। वो खुले विचार का व्यक्ति है। वो आपस में लड़ने वालों को ना समझ कहता है। ये हींगवाले की सोच किस तरह थी ये बताई गई है। आइए अभी सावित्री, जो क्वेश्चन नंबर दो है, सावित्री के बच्चे जो उनके लड़के और लड़की थी उनके बारे में पूछेंगे, उनके बारे में जानेंगे। उसका उत्तर, सावित्री के तीन बच्चे हैं, दो लड़के और एक लड़की। बड़े लड़के की उम्र नौ दस वर्ष है, लड़की आठ साल की है, लड़की से छोटा दूसरा लड़का है। सावित्री के तीनों बच्चे ज़िद्दी किस्म के हैं। उन्हें हींग वाले का व्यवहार पसंद नहीं है, क्योंकि वह ज़रूरत न होने पर भी कुछ ना कुछ हींग उनकी माँ को थमा जाता है। पर जुलूस में भटक जाने पर खान द्वारा उन्हें घर पहुंचाने के बाद उसके प्रति उनका रवैया बदल जाता है और वे उसे अच्छा आदमी मानने लगते हैं। इस तरह से तीनों बच्चों के बारे में मालूमात आई है यहाँ पे, और मालूमात के साथ में उनकी सोच भी किस तरह से बदलती है वो भी आपको यहाँ पे लिख के हमने बताया है। इस तरह से आपको हमने क्वेश्चन नंबर दो समझा के और लिख के बताया है। दोनों की जानकारी हमने आपको लिख के बताई है। उत्तर लिखो। एक, हींगवाला सावित्री को हींग लेने का आग्रह क्यों कर रहा था? उसका उत्तर है, हींग वाला अपने देश जाने वाला था और बहुत दिनों के बाद लौटने वाला था, इसलिए वह सावित्री को हींग लेने का आग्रह कर रहा था। वो अपने गांव जाने वाला था, अपने देश, और बहुत दिनों के बाद लौटने वाला था, बहुत वक्त उसको लगने वाला था, इसलिए वो सावित्री को हींग लेने का आग्रह कर रहा था। नंबर दो, दंगे की खबर सुनकर सावित्री पर हुआ परिणाम लिखो। दंगे की जो खबर सुनते ही सावित्री के ऊपर क्या रिएक्शन आए वो आपको लिखना है। उत्तर, दंगे की खबर सुनकर सावित्री के हाथ पैर ठंडे पड़ गए, मतलब वो सुन हो गई और उसको समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करना है और उसकी इस तरह से हालत हो गई थी। इस तरह उसे कहा जाता है हाथ पैर ठंडे पड़ जाना, ये उसकी कहावत है। इस तरह से हमने आपको समझाया है कि उत्तर लिखो का जो क्वेश्चन नंबर तीन है हमने पूरा आपको यहाँ पे मुकम्मल तौर पर बताया है। क्वेश्चन नंबर चार, एक वाक्य में उत्तर लिखो। नंबर एक, सावित्री कहाँ बैठी थी? उसका उत्तर है, सावित्री मौलसिरी के पेड़ के नीचे चबूतरे पर बैठी थी। नंबर दो, शहर में किसका जुलूस निकलने वाला था? उत्तर, शहर में माँ काली का जुलूस निकलने वाला था। नंबर तीन, सावित्री के बच्चे किसके साथ सकुशल लौट आए? उत्तर, सावित्री के बच्चे खान के साथ सकुशल लौट आए। नंबर चार, खान ने सावित्री को देखते ही क्या कहा? उत्तर, खान ने सावित्री को देखते ही कहा, वक्त अच्छा नहीं है अम्मा, बच्चों को ऐसी भीड़ भाड़ में बाहर ना भेजा करो। इस तरह से एक लाइन में एक वाक्य में जो उत्तर लिखने थे हमने चार आपको लिख के बताए हैं।
आइए भाषा बिंदु जो व्याकरण का पार्ट है वो हम देखेंगे। अ निम्नलिखित शब्दों से कृदंत और तद्धित शब्द बनाइए। रोकना, हंसना, डरना, बचाना, लाचार, बच्चा, दीन, कुशल, इस बारे में हम देखेंगे। कृदंत वर्ड देखिए पहले। रोकना, रोक प्लस आवट, रुकावट। हंसना, हंस प्लस ई, हंसी। डरना, डर प्लस आवना, डरावना। बचना, बच प्लस आओ, बचाओ। अभी आगे देखेंगे। तदधित शब्द जो है वो बनाए हमने हमें। लाचार, लाचार प्लस ई लाचारी, बच्चा प्लस पन बचपन, दिन, दिन प्लस कर दिनकर, कुशल का है कुशल प्लस ता कुशलता। इस तरह से ये हमने आपको वर्ड बना, किस तरह शब्द बनाए जाते हैं ये आपको लिख के और बना के बताए हैं। आ तालिका में निर्देश कालानुरूप क्रिया रूप में परिवर्तन करके लिखिए। आपको यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है, आप देख सकते हो। यहाँ पे लिखना, लिखती है, ये सामान्य वर्तमान काल में गया है। ये आपको यहाँ पे काल के बारे में पूरा चार्ट बनाया है, उसके प्रकार किस तरह से है वो आपको समझाए गए और किस तरह से क्रिया बदलती है काल के रूप अनुसार वो आपको समझाया गया है। तो यहाँ पे कुछ वर्ड आपको दिए गए हैं, सोना, करना, मांगना, देना, उठना, क्रियाओं के रूप, इस प्रकार के सूची में आपको लिखना है। आपको इसको बनाते हुए लिखना है, हमने आपको ये लिख के बताए हैं। क्रिया सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान काल, पूर्ण वर्तमान काल, सामान्य भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, सामान्य भविष्यकाल, अपूर्ण भविष्यकाल, पूर्ण भविष्यकाल। आइए देखते हैं। ये पहला वर्ड आपको लिख के बताया है, उसका एग्जाम्पल दूसरा एक देखिए। सोना वर्तमान काल में आएगा, उसमें सामान्य सोती है। अपूर्ण वर्तमान काल मतलब जो पूरा नहीं हुआ है, सो रहा है। पूर्ण वर्तमान काल सोया है। सामान्य भूतकाल सोया, अपूर्ण भूतकाल सो रहा है था। पूर्ण भूतकाल सोया था, सोएगा, सो रहा होगा, सोया होगा। करना, करती है, करनी, कर रही है, किया है, किया, कर रही थी, किया था, करेगा, कर रहा होगा, किया होगा।
मांगना, मांगता है, मांग रहा है, मांगा है, मांगा, मांग रहा था, मांगा था, मांगेगा, मांग रहा होगा, मांगा होगा। देना, देता है, दे रहा है, दिया है, दिया, दे रहा था, दिया था, देगा, दे रहा होगा, दिया होगा। उठना, उठता है, उठ रहा है, उठा है, उठा, उठ रहा था, उठा था, उठो, उठ रहा होगा, उठा होगा। इस तरह से काल के हिसाब से क्रिया में बदलाव होते हैं। ये हमने आपको लिख के और समझा के बताए हैं। तो बने रहिए आखिरी तक इस वीडियो में, ताकि इस यूट्यूब चैनल में, ताकि आपकी पूरी पढ़ाई मुकम्मल हो और आपको समझने में आसानी हो किस तरह से क्वेश्चन के आंसर लिखे जाते हैं। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ ही साथ शेयर कीजिए अपने दोस्तों में और सब्सक्राइब करना ना भूलें इस यूट्यूब चैनल को, ताकि हमारी भी हौसला अफजाई हो और हमें भी इन वीडियोस बनाने में मज़ा आए।